नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं और हम लोग डीएलएड क्लास यहाँ पर चल रहा है आप सभी का, और डीएलएड हम लोग यूनिट फाइव तक, यूनिट फोर तक कंप्लीट कर लिए हैं। आज आप सभी का होगा यूनिट फाइव। जी हाँ, यूनिट फाइव हम लोग आज स्टार्ट करेंगे और ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, लगभग आज समाप्त हो जाना चाहिए, अगर नहीं होगा तो ये क्लास और इसका लिया जाएगा, ठीक है। तो यूनिट फोर तक आपका पूरा कंप्लीट करा दिया गया, उसका पिछले क्लास में क्वेश्चन आंसर भी करवाया गया था, नहीं देखे हैं तो आप हमारे ग्रुप में जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको सभी चीज़ आपको मटेरियल आपको मिल जाएगा, पीडीएफ नोट्स आपको पीछे वाले जितने क्लास हुए हैं सभी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। डेली जो क्लास होती है सर वो रात में नौ बजे क्लास होती है। ये जो नंबर है आपका, इसी नंबर से आपको क्लास में ज्वाइन होना पड़ेगा, seven eight five seven eight two four three one zero, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर मैसेज करके हमारे क्लास में जुड़ सकते हैं। क्लास में जुड़ने के लिए मात्र तीन सौ इक्यावन का इसमें चार्ज है, तो तीन सौ इक्यावन आप इस पेमेंट करके हमारे क्लास में जुड़ सकते हैं। पेमेंट कैसे करना है तो आपको ये जो नंबर दिख रहा है इसी नंबर पर आप तीन सौ इक्यावन रुपया पेमेंट करना होगा, ठीक है। दो नंबर दिया गया है, दोनों में से किसी नंबर पर आप कर सकते हैं। तीन सौ इक्यावन पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और स्क्रीनशॉट फिर इसी नंबर व्हाट्सएप पर आप भेज दीजिएगा, वहाँ आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा और सभी पीडीएफ नोट्स आपको वहाँ पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। जितने भी सिलेबस में है, सामान्य अध्ययन, डीएलएड, करंट अफेयर जो भी है वो आपको प्रोवाइड हो जाएगा और डेली रात में नौ बजे से लाइव क्लास मिलेगी। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा दोस्तों, career pariwar नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप है। देखिए यूनिट फाइव में हमें क्या-क्या पढ़ना है ये आपको पता होना चाहिए। तो इतने सारे टॉपिक है यूनिट फाइव में पढ़ने के लिए, ठीक है, जिसमें आपको है विद्यालय संस्कृति के संगठनात्मक पहलू हैं, शिक्षा के अधिकार के अंतर्गत विद्यालयी व्यवस्था में परिवर्तन है, समावेशी शिक्षा के बारे में है, कला समेकित शिक्षा के बारे में है, कक्षा कक्ष के शिक्षण की प्रकृति और पाठ्य सहगामी व सहशैक्षिक क्रियाएं, विद्यालय में आकलन और मूल्यांकन, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये सब जो आपको एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। जैसे कि आकलन मूल्यांकन से हमेशा क्वेश्चन रहता है, है ना, और पाठ्य सहगामी जो क्रियाएं हैं उससे आपको क्वेश्चन रहता है, समावेशी शिक्षा से रहता है, ठीक है, शिक्षा का अधिकार से रहता है आपका, है ना, शिक्षण वितरित विकास हो गया आपका, विद्यालय में नेतृत्व व्यवस्था और शिक्षक हो गए। तो इतने सारे टॉपिक है इकाई फाइव में। आज चलिए हम लोग शुरू करते हैं इकाई फाइव, मतलब टॉप यूनिट फाइव से पहला टॉपिक क्या है आपका, विद्यालय संस्कृति। जी हाँ, विद्यालय संस्कृति के संगठनात्मक पहलू और इसके अवधारणा, संरचना एवं घटकों की आलोचनात्मक समझ, पूरे डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं।
तो क्या यहाँ पर कह रहा है दोस्तों, कह रहा है कि बालक के जीवन में संस्कृति का उतना ही महत्व है जितना कि जैविक विकास का। जी हाँ, और जैविक जैविक विरासत का, विकास ने जैविक विरासत का, जैविक विरासत के रूप में बालक को शारीरिक, मानसिक क्षमता और आधारभूत आवश्यकताएं प्राप्त होती है तथा सांस्कृतिक विकास उसे समाज से प्राप्त होती है। और इसी सांस्कृतिक विकास को प्राप्त करने के लिए बच्चे विद्यालय जाते हैं। कह रहा है कि संस्कृति के प्रभाव के कारण वह सही गलत का निश्चय कर पाता है और माता-पिता के बाद उसके जीवन पर समाज का बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। जी हाँ, और माता-पिता के बाद फिर हमारा जो स्कूल है उससे हमारे जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। कह रहा है कि अगर किसी बच्चे के साथ समाज के लोगों ने गलत व्यवहार किया हो तो संभावना है कि उसकी मानसिक मानसिकता कैसा हो जाएगी, नकारात्मक हो जाएगी, है ना। आपका अगर किसी उसके साथ गलत व्यवहार अगर करेगा तो बाल्यावस्था के बाद किशोरावस्था तक मुख्य रूप से शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और सामाजिक नैतिक क्रियाओं का विकास होता है, मतलब कि सर्वांगीण विकास होता है। और इस समय बालकों की रुचियों, अभिरुचियों, समायोजन और व्यक्तित्व आदि से संबंधित समस्याओं को दूर करने का भी प्रयास किया जाता है ताकि मानव का बहुआयामी विकास हो सके। तो ये तो था दोस्तों विद्यालय संस्कृति के संबंधित। और हम चलते हैं आगे, विद्यालय संस्कृति की अवधारणा के बारे में आपको यहाँ पर बताया है। कह रहा है कि विद्यालय संस्कृति जो है वो दो शब्दों से मिलकर के बना है, एक विद्यालय है और दूसरा संस्कृति है। ठीक है, कह रहा है जिस प्रकार व्यक्ति समाज की संस्कृति होती है उसी प्रकार विद्यालय की भी एक संस्कृति होती है। विद्यालय की संस्कृति अधिमान्य सामूहिक मूल्यों, अनुमानों और मान्यताओं से बनी होती है। बदले में वे हितधारकों, पाठ्यचर्या, अध्यापन संसाधनों, संगठनात्मक व्यवस्थाओं और बुनियादी ढांचे के बीच संबंधों को निर्धारित करते हैं। ठीक है, इसका आशय उन विश्वासों, धारणाओं और संबंधों, दृष्टिकोणों और लिखित और अलिखित नियमों से हैं जो सभी पहलुओं में विद्यालय के कार्यों को प्रभावित करते हैं और आकार देते हैं। यह शांत और अव्यवस्थित वातावरण के साथ मानदंडों, विश्वासों और मान्यताओं का समूह है जो सार्थक सीखने के लिए सीखने की क्षमता को बढ़ावा देता है। ठीक है, अब जो अगला जो पॉइंट है दोस्तों ये आप यहाँ पर देखिएगा। कह रहा है कि सकारात्मक विद्यालय संस्कृति को, है ना, सकारात्मक विद्यालय संस्कृति को मोटे तौर पर निम्नलिखित को शामिल करके परिभाषित किया जाता है। क्या-क्या इसमें शामिल किया जाएगा सकारात्मक विद्यालय संस्कृति में?
तो पहला जो है वो है सामाजिक वातावरण, है ना। कह रहा है कि इसमें एक सुरक्षित और देखभाल करने वाला वातावरण हो, शामिल होता है, जहां सभी विद्यार्थी महत्वपूर्ण महसूस करते हैं और विद्यालय के प्रति अपनापन महसूस करते हैं। इससे विद्यालय विद्या विद्यार्थियों को उनके नैतिक विकास में मदद मिलती है। और दूसरा जो है वो है बौद्धिक वातावरण होना चाहिए स्कूल में, है कि नहीं। दूसरा जो है सामाजिक वातावरण होनी चाहिए। दूसरा है बौद्धिक वातावरण। कह रहा है कि इसमें कक्षा के सभी विद्यार्थियों को उनका सर्वोत्तम कार्य प्रदर्शन करने और गुणवत्तापूर्ण काम करने के लिए सहयोग और चुनौती दी जाती है, जिसमें इसमें एक समृद्ध कड़ी और जोड़कर पाठ्यचर्या और इसे पढ़ाने वाला योग्य शक्तिशाली अध्यापक समूह इसमें शामिल होता है। तीसरा है आपका नियम और नीतियाँ। कह रहा है कि यह विद्यालय के सभी सदस्यों को सीखने और व्यवहार के उच्च मानकों के लिए उत्तरदायी ठहराती है। नेक्स्ट है परंपराएं और दिनचर्या। उसके बाद है आपका संरचनाएं और उसके बाद है विद्यार्थियों को सीखने और चरित्र के विकास में सहायता करने के लिए माता पिता और नेक्स्ट है संबंधों और व्यवहार के लिए नियम। तो इतने सारे हैं सकारात्मक विद्यालय संस्कृति को परिभाषित किया जा सकता है इतने तरीके से आपका, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वो है विद्यालय संस्कृति के महत्वपूर्ण अवयव। अब विद्यालय संस्कृति के महत्वपूर्ण अवयव क्या-क्या हैं, तो इसके अवयव जो हैं वो चार अवयव हैं। कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहला है प्रतिस्पर्धा और सहयोग। जी हाँ, प्रतिस्पर्धा और सहयोग पहला हो गया। दूसरा है यहाँ पर भय एवं विश्वास, और तीसरा है स्वतंत्रता एवं अनुशासन, और चौथा है दोस्तों आपका समूह। तो ये आप यहाँ से ध्यान में रखिएगा इसको, ठीक है। चलिए अब अगला पॉइंट यहाँ पर दिया गया है कि विद्यालय यानी कि शाला, तो विद्यालय संस्कृति को प्रभावित करने वाले आखिर कारक कौन-कौन होते हैं। देखिए कि भी किसी भी चीज़ होता है तो उसको प्रभावित करने वाला कुछ कारक जरूर होता है। तो विद्यालय संस्कृति को प्रभावित प्रभावित करने वाले कारक क्या-क्या हैं, तो बहुत सारे कारक हैं, है ना, बहुत सारे कारक हैं जो विद्यालय संस्कृति को प्रभावित करने वाले होते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर दिया है, कह रहा है कि विद्यालय का सांस्कृतिक वातावरण, कह रहा है कि बालक के विकास पर व्यापक प्रभाव डालता है। जी हाँ, विद्यालय का जो सांस्कृतिक है ना, सांस्कृतिक वातावरण जो है वो बालक के विकास पर बहुत अधिक प्रभाव डालता है। और जिन विद्यालयों में सांस्कृतिक पृष्ठभूमि सुदृढ़ होती है वहाँ बालक का विकास सर्वोत्तम होता है, ठीक है। और कह रहा है कि सांस्कृतिक वातावरण उत्पन्न करने के लिए विभिन्न प्रकार की सांस्कृतिक गतिविधियों का समावेश किया जाता है और विभिन्न अवसरों पर विद्यालय समाज की आकांक्षाओं की पूर्ति करते हैं। अतः विद्यालय के सांस्कृतिक वातावरण के बालक पर पड़ने वाले प्रभाव निम्न के द्वारा स्पष्ट कर सकते हैं दोस्तों। पहला है प्रार्थना समाज।
देखिए हम लोग के स्कूल में क्या होता है, सबसे पहले जब स्कूल जाते थे तो उसमें क्या होता है, अभी प्रार्थना होता है। तो प्रार्थना समाज कह रहा है कि प्रत्येक विद्यालय में प्रार्थना होती है और इसमें विद्यालय का संपूर्ण वातावरण संस्कृति से सरोबा सराबोर हो जाता है। प्रार्थना में, प्रार्थना सभा में विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम जैसे कि इस वंदना, राष्ट्रीय गीत, श्लोक पाठ, अनमोल विचार, प्रेरक प्रेरक प्रसंग, दैनिक समाचार, योग, मौन, ध्यान आदि ये सभी उसमें क्या होता है, सम्मिलित होता है। और इसमें बालकों में विधेयतात्मक भाव जागृत करती है और बालक नैतिक एवं चरित्रवान बनता है। तो ये चीज़ तो सबसे ज़रूरी है प्रार्थना समाज। दूसरा है सांस्कृतिक कार्यक्रम होना चाहिए स्कूल में, है ना। सो सांस्कृतिक कार्यक्रम की विभिन्न गतिविधियों में छात्र व शिक्षक दोनों ही इसमें भाग लेते हैं और छात्रों की भागीदारी से सांस्कृतिक वातावरण का क्या हो जाता है, सृजन हो जाता है। तीसरा पॉइंट है कि शिक्षक अधि अभिभावक संगोष्ठी होनी चाहिए। जी हाँ, कह रहा है कि शिक्षक अभिभावक संगोष्ठी के समय अनेक प्रकार के सार तत्व विचार प्राप्त होते हैं जिसमें सांस्कृतिक विकास होता है। चौथा है राष्ट्रीय पर्व एवं विभिन्न जयंतियाँ। कह रहा है कि विद्यालयों में देश के राष्ट्रीय पर्व एवं सामाजिक महापुरुषों की जयंतियाँ मनाई जाती है, बिल्कुल सही है। और इसमें महापुरुषों के सामाजिक एवं सांस्कृतिक कार्यों का भी वर्णन किया जाता है तथा उस दिन के महत्व के बारे में भी जानकारी दी जाती है शिक्षकों के द्वारा, जिससे विद्यालय में सांस्कृतिक वातावरण विकास होता है। तो ये तो सांस्कृतिक वातावरण विकास कैसे होगा ये आपको यहाँ पर दिया है। अब आगे जो पॉइंट दिया है ये दिया है आपको कि विद्यालय शाला की जो संस्कृति को प्रभावित करने वाले कारक क्या-क्या होंगे। तो पहला कारक है राजनैतिक कारक। जी हाँ, यानी कि पॉलिटिकल फैक्टर। पॉलिटिकल फैक्टर जो है वो विद्यालय की संस्कृति को प्रभावित कर सकता है। कह रहा है कि हमारे देश में अनेक राजनीतिक दल हैं। जी हाँ, और ये राजनीतिक दल शिक्षा संस्थाओं में घुसपैठ कर लेते हैं और छात्रों में दलबंदी करवा करवा करके फैलाते हैं। मतलब दल बद, दल में दल में इसको क्या कर दिया जाता है, बांट दिया जाता है, ठीक है। और शाला की संस्कृति को प्रभावित करते हैं, यानी कि पाठशाला, शाला मतलब पाठशाला, ठीक है। तो पाठशाला यानी कि विद्यालय, इसकी संस्कृति को प्रभावित करते हैं जो इस प्रकार से हैं। कह रहा है कि विभिन्न राजनीतिक दलों में टकराव की स्थिति होती है, विद्यालय परिवेश में राजनीतिक प्रवेश होता है। और नेक्स्ट यहाँ पर दिया है पक्षपातपूर्ण राजनीतिक निर्णय होता है, नेताओं के व्यवहार में स्वार्थपरता व लोभ का विचार मिलता है, राजनीतिक जागरूकता का अभाव होता है। दूसरा है दोस्तों कि सामाजिक कारक जो विद्यालय की संस्कृति को प्रभावित करता है, तो वो है सामाजिक कारक। सामाजिक कारक में आपको बता रहा है कि सोशल फैक्टर यानी कि विद्यालय एक सामाजिक संस्था है और मनुष्य भी क्या है, तो मनुष्य भी एक सामाजिक प्राणी है, है कि नहीं। विद्यालय एक सामाजिक संस्था है, उसका संपूर्ण वातावरण बृहद समाज का लघु रूप होना चाहिए और शिक्षा द्वारा समाज के दो कार्यों की पूर्ति की जानी चाहिए। प्रथम, समाज की संस्कृति अनुभव आदि को आने वाली पीढ़ी को प्रदान करना और दूसरा कह रहा है कि सामाजिक बुराइयों से।
पाठशाला की संस्कृति को प्रभावित न होने देना, ठीक है। और यहाँ पर कह रहा है कि समाज में व्याप्त बुराइयाँ जैसे कि बेबानी, झूठ, भ्रष्टाचार, ये सभी फैला हुआ है और इससे जो स्कूल का जो वातावरण है, जो संस्कृति है, वो प्रभावित होता है। सामाजिक मूल्यों का ह्रास, सामाजिक कुरीतियों का प्रभाव, है ना, तो ये सब क्या हो जाएगा, ये सामाजिक कारक में आ जाएगा आपका, ठीक है। और ये याद रखिएगा, ये आपको एग्जाम में पूछा जाता है, है ना, ऑप्शन आपको यहीं से बनेगा आपका, ठीक है, कि जैसे विद्यालय की संस्कृति को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हो सकते हैं, तो यही सब कारक है आपका, है ना। दूरदर्शन व सिनेमा का नकारात्मक प्रभाव, समाज का पक्षपातपूर्ण रवैया, सामाजिक चेतना का अभाव, ठीक है। तीसरा जो कारण, मेन कारण है, वो है आर्थिक कारक। जी हाँ, वो क्या है, आर्थिक कारक, यानी कि इकोनॉमिक फैक्टर, यानी कि समाज की आर्थिक स्थिति ने विद्यालय की संस्कृति को क्या किया है, बहुत प्रभावित किया है। विद्यालयों में विभिन्न सामाजिक वर्गों के बालक शिक्षा प्राप्त करते हैं। जी हाँ, उसमें गरीब, अमीर, है ना, O B C, S C, S T, है ना। कुछ बालक ऐसे भी होते हैं जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती है, जिस, जिससे उन्हें जीवन में धना भाव के कारण निराशा एवं असंतोष का सामना करना पड़ता है। जब ये विद्यालय जीवन समाप्त कर सामाजिक जीवन में प्रवेश करते हैं और स्वयं को जीविका कमाने योग्य सिद्ध नहीं कर पाते, तो इस स्थिति में से उनके मस्तिष्क में तनाव और हृदय में असंतोष, निराशा, अनुशासनहीनता का साम्राज्य स्थापित हो जाता है। तो ये है दोस्तों आर्थिक कारक जो सामाजिक, जो विद्यालय संस्कृति को प्रभावित करता है आपका, ठीक है। इसमें कह रहा है कि माता-पिता की निम्न आर्थिक स्थिति इसमें होती है, माता-पिता का बहु अधिक संपन्न होना, शिक्षा शिक्षोपरांत बेकारी का सामना करना यानी कि बेरोजगारी जो होता है, शिक्षा का बढ़ता खर्च, तो ये सभी आ जाएगा आपका आर्थिक कारक में। अगला जो कारक है वो है मनोवैज्ञानिक कारक और व्यक्तिगत भिन्नता। जी हाँ, मनोवैज्ञानिक कारक और व्यक्तिगत भिन्नता कारक की कक्षागत संस्कृति की प्रमुख समस्या छात्रों की व्यक्तिगत भिन्नता है। टाइलर के अनुसार यहाँ पर कह रहा है कि शरीर के रूप, रंग, आकार, कार्य, गति, वृद्धि, ज्ञान उपलब्धि, रुचि अभिरुचि आदि लक्षणों में पाई जाने वाली भिन्नता को व्यक्तिगत भिन्नता कहते हैं। तो ये हो गया व्यक्तिगत भिन्नता, यानी कि सभी जो मनुष्य हैं वो क्या है, अलग-अलग होते हैं। कह रहा है कि प्रत्येक व्यक्ति और, और बालक के व्यक्तित्व में कुछ न कुछ भिन्नता अवश्य पाई जाती है, बिल्कुल सही है। और कुछ अंतर्मुखी तो कुछ बहिर्मुखी भी होते हैं, और इसके साथ साथ रंग रूप में भी अलग होते हैं, आकार में अलग होते हैं, वृद्धि में अलग होते हैं, है ना, बुद्धि में अलग होते हैं, अनेक बातों में क्या होता है उसमें भिन्नता पाई जाती है। और इसके अंतर्गत निम्न परिस्थितियां भी आती है, जैसे कि शारीरिक दृष्टि से बालक का विकलांग होना, मानसिक दृष्टि से बालक का अस्वस्थ होना, या बालक में अपनी अक्षमता के कारण हीन भावना की ग्रंथि का होना, या फिर बालक में अधिक सक्षमता के कारण श्रेष्ठ भावना का ग्रंथि होना, या फिर किशोरावस्था में होने वाली शारीरिक परिवर्तन, ठीक है। तो ये कुछ जो प्रभावित करने वाले कारक हैं विद्यालय की संस्कृति को, ठीक है। यहाँ से आप समझ गए इसको। अब हम चलते हैं आध्यात्मिक विज्ञान की तरफ। अब आध्यात्मिक विज्ञान क्या है, तो इसके बारे में कह रहा है कि आध्यात्मिकता की भावना के विकास के धर्मों का प्रमुख स्थान है जो विद्यालय की संस्कृति को परोक्ष रूप से प्रभावित करता है। तो ये भी मतलब कि उसी से संबंधित है जो विद्यालय की संस्कृति को प्रभावित करने वाले कारक में है आपका, ठीक है। चलिए हम चलते हैं आगे थोड़ा सा। अब अब यहाँ पर जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है विद्यालयीय संस्कृति के संरचना और आलोचनात्मक समझ है। चलिए इसको भी थोड़ा सा देख लिया जाए। इसमें ऐसे कुछ ज़्यादा नहीं दिया हुआ है विद्यालय संस्कृति की संरचना के बारे में और इसका आलोचनात्मक समझ के बारे में। कह रहा है कि इसमें विद्यालय का संपूर्ण जीवन, शैक्षणिक और सामाजिक दोनों इसमें शामिल होता है। कह रहा है कि प्रत्येक बड़े निशान को विद्यार्थियों से, विद्यार्थियों के सीखने पर प्रत्यक्ष प्रभाव डालने को डालते देखा जा सकता है, चाहे वह उत्कृष्टता की संस्कृति के विकास के माध्यम से हो या फिर विद्यार्थियों को सुरक्षित होने और सुने जाने की अनु, अनुभूति प्रदान करना सुनिश्चित करने हो। ये देखिए कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं इसको यहाँ पर स्किप करता हूँ, मैं चलता हूँ आगे, ठीक है। हाँ, आरटीई के बारे में थोड़ा सा आपको यहाँ पर जानकारी होनी चाहिए क्योंकि आरटीई से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। जी हाँ, कह रहा है कि शिक्षा का अधिकार कानून 2009 है ना, राइट टू एजुकेशन आरटीई। तो कह रहा है कि शिक्षा का अधिकार कानून 2009 की धारा 17 को सकारात्मक विद्यालय संस्कृति का विकास करने के संदर्भ में विशेष महत्व का पाया गया है, क्योंकि यह कहती है कि किसी भी बालक को शारीरिक दंड नहीं दिया जाएगा। जी हाँ, ये धारा 17 क्या कहता है दोस्तों कि कोई भी बालक जो है, किसी भी बालक को शारीरिक दंड नहीं दिया जाएगा और उसका मानसिक उत्पीड़न नहीं किया जाएगा। यह विद्यालय नेतृत्व को विद्यालय के सभी बच्चों के लिए एक सक्षम कारक और सुगम करने वाला स्थान बनाने पर ध्यान देने को कहता है, ठीक है, जिससे एक तनाव मुक्त, बाल मित्रवत और शिक्षक पर केंद्रित कक्षा वातावरण प्रदान किया जा सके, जिसके लिए अनुशासन, दंड, विद्यार्थी शिक्षक संबंधों के ख्यालों को पुनर्परिभाषित करने की ज़रूरत है, है ना। तो ये सभी चीज़ है जो आरटीई 2009 में शामिल किया गया था आपका, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम आगे। अब जो अगला पॉइंट है वो आपका इसी से संबंधित है दोस्तों, शिक्षा के अधिकार, है ना। और शिक्षा का अधिकार बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक सवाल दो सवाल आपको हंड्रेड परसेंट है कि पूछा ही जाएगा। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं अच्छे तरीके से। आ, सबसे पहले कह रहा है कि मनुष्य के जीवन में शिक्षा क्या है, तो सबसे महत्वपूर्ण है। बिना शिक्षा के क्या है, पूरी जिंदगी ही हमारी अधूरी है, है ना। कह रहा है कि यह मन में प्रभाव डाल चरित्र को बदलने में मदद करता है। शिक्षा का अधिकार एक अंतर्निहित अधिकार है। शिक्षा का अधिकार वह अधिकार है जो किसी के जीवन और जीवन शैली को बदलने के अधिकार और जानने के अधिकार से संबंधित है। शिक्षा के विभिन्न प्रकार जैसे कि प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, ये सभी शिक्षा के प्रकार हैं। कह रहा है कि भारत में शिक्षा अधिकार जो है ये संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के ए के अंतर्गत मूल अधिकार के रूप में उल्लिखित किया गया है। तो ये चीज़ आपको पता है, है ना, ये तो मैंने कई बार आप लोग को बता दिया है। जो शिक्षा का अधिकार है वो क्या है, हमारा मूल अधिकार है, और ये अनुच्छेद 21 के ए में इसको जगह दिया गया है। और अनुच्छेद 21 के ए में इसको जगह कब दिया गया दोस्तों, तो 2 दिसंबर 2002 को संविधान संशोधन हुआ था, छियासीवां संविधान संशोधन, और इसी समय इसको ये जगह दिया गया है। आगे कह रहा है कि इसके अनुच्छेद 21 के ए के तहत शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया है। तो ये आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, 100% ये क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। कह रहा है कि इस मूल अधिकार के क्रियान्वयन हेतु वर्ष 2009 में निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम बनाया गया। और इसी के तहत दोस्तों इस जो मूल अधिकार है ना, इक्कीस के ये जो मूल अधिकार है, इसको क्या कर दिया गया कि इसमें जो भी बच्चे छः साल से लेकर के चौदह वर्ष तक के हैं उनको क्या किया जाएगा, तो निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा दिया जाएगा आपका, ठीक है, राइट टू एजु आर टी ई के तहत। चलिए आगे इसमें कह रहा है कि इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य कह रहा है कि प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में सार्वभौमिक समावेश को बढ़ावा देना है, ठीक है। ये इसका उद्देश्य यही है कि प्राथमिक शिक्षा यानी कि जो छः साल से लेकर के चौदह साल तक के बच्चों हैं बच्चे हैं उनको क्या करना है, तो समावेशन को बढ़ावा देना है और उनको निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देनी है तथा माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक के क्षेत्र में अध्ययन के नए अवसर क्या करना है, सृजित करना है। कह रहा है कि इसके तहत छः से चौदह वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे के लिए शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में अंगीकृत किया गया है। तो ये आप उम्र याद रखिएगा, हमेशा पूछा जाता है कितने साल तक के बच्चों को, तो छः से चौदह साल तक के बच्चों को, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वो है शिक्षा के अधिकार का संवैधानिक प्रावधान। देखिए शिक्षा के अधिकार संवैधानिक प्रावधान और कहाँ कहाँ किया गया है, तो कह रहा है कि मूल भारतीय संविधान के भाग चार, हाँ ना, भाग चार के अनुच्छेद 45 में भी शिक्षा से संबंधित आपका वर्णन किया गया है। अनुच्छेद उनचालीस में राज्य द्वारा वित्त पोषित समान और सुलभ शिक्षा प्रावधान किया गया है। तो ये अनुच्छेद 45, अनुच्छेद उनचालीस भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि शिक्षा के अधिकार पर पहला आधिकारिक दस्तावेज 1990 में राममूर्ति समिति की रिपोर्ट दिया गया था आपका। नेक्स्ट है कि वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में उन्नी कृष्णन जेपी बनाम आंध्र प्रदेश राज्य और अन्य मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने ऐतिहासिक निर्णय में कहा कि शिक्षा का अधिकार जो है वह अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत एक मौलिक अधिकार है। और नेक्स्ट है कि तपस मजुमदार समिति, ये वाला याद रखिएगा दोस्तों, ये सब क्वेश्चन पूछा लिया जाता है कभी-कभी आपको, ठीक है, कि ये किससे संबंधित है ये आपको पूछ लेगा आपको, है ना। तो तपस मजुमदार समिति उन्नीस सौ निन्यानवे ने अनुच्छेद इक्कीस के एक को शामिल करने की अनुशंसा की थी। और नेक्स्ट पॉइंट है कि वर्ष 2002 में छियासीवें संवैधानिक संशोधन में शिक्षा के अधिकार को संविधान के भाग तीन में एक मौलिक अधिकार के तहत शामिल किया गया था। तो याद रखिएगा कब किया गया था, 2002 में, है ना, 2 दिसंबर 2002 छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था और भाग तीन में अनुच्छेद 21 के ए में इसको शामिल किया गया था। आपका कह रहा है कि इसमें अनुच्छेद एक, अनुच्छेद 21 के ए के अंतर्गत शामिल किया गया, जिसमें 6 से 14 वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनके लिए शिक्षा के अधिकार को एक मौलिक अधिकार बनाया गया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ से ये लाइन था, आपको इसको ज़रूर नोट कर लेना है। चलिए हम चलते हैं अब आगे। कह रहा है कि इस, इसने एक अनुवर्ती कानून शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 का प्रावधान किया था। नेक्स्ट है कि शिक्षा का अधिकार आरटीई 2009 की विशेषताएं क्या है, है ना। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की क्या-क्या विशेषताएं हैं, है ना। विशेषताएं भी आपको याद होनी चाहिए क्योंकि इससे भी आपको ऑप्शन में दे दिया जाता है। तो पहला विशेषता है कि आरटीई, पहला विशेषता है दोस्तों कि आरटीई अधिनियम जो है ये अधिनियम का उद्देश्य जो है ये 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना है। दूसरा है कि धारा 12 के 1 के सी में कहा गया है कि गैर अल्पसंख्यक यानी कि निजी गैर सहायता प्राप्त स्कूल आर्थिक रूप से कमजोर और वंचित पृष्ठभूमि के बच्चों के लिए प्रवेश स्तर ग्रेड में कम से कम 25% सीटें आरक्षित करें। यानी कि जो प्राइवेट स्कूल है उसमें दोस्तों कह रहा है जो वंचित वर्ग के जो बच्चे हैं उनके लिए 25% सीटें आरक्षित करने के लिए आरटीई 2009 में। तो यहाँ से ये सब आपको ऑप्शन में दिया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन दिया हुआ है। कह रहा है कि यह विद्यालय न जाने वाले बच्चों के लिए एक उपयुक्त आयु से संबंधित कक्षा में भर्ती करने का प्रावधान भी करता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि यह केंद्र और राज्य सरकारों के बीच वित्तीय एवं अन्य जिम्मेदारियों को साझा करने के बारे में भी जानकारी देता है। और अगला पॉइंट है कि भारतीय संविधान में शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि शिक्षा किस विषय में आता है, तो समवर्ती सूची में आता है और इस पर केंद्र और राज्य दोनों विषय दोनों इस पर कानून बना सकता है। अगला है कि यह छात्र शिक्षक अनुपात, भवन, बुनियादी ढांचा, स्कूल कार्य दिवस, शिक्षकों के लिए कार्यविधि से संबंधित मानदंडों और मानकों का प्रावधान करता है। नेक्स्ट है कि इस अधिनियम में गैर शैक्षणिक कार्यों जैसे कि स्थानीय जनगणना, स्थानीय प्राधिकरण, राज्य विधानसभाओं और संसद के चुनावों तथा आपदा राहत के अलावा अन्य कार्यों में शिक्षकों की तैनाती का प्रावधान करता है। नेक्स्ट है कि यह अपेक्षित प्रविष्टि और शैक्षणिक योग्यता के अनुसार शिक्षकों की नियुक्ति का प्रावधान भी करता है और यह निम्नलिखित का निषेध भी करता है, है ना। यह जो है यानी कि जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो 2009 है ये बहुत सारी चीज़ों का निषेध करता है। क्या क्या, तो शारीरिक दंड नहीं देना है, मानसिक उत्पीड़न नहीं करना है, बच्चों के प्रवेश के लिए स्क्रीनिंग प्रक्रिया करना है, प्रति व्यक्ति शुल्क का भी इसको मतलब कि निषेध करता है, शिक्षकों द्वारा निजी ट्यूशन नहीं देना है, बिना मान्यता प्राप्त विद्यालय नहीं खोलना है। तो ये सभी चीज़ आपको आर टी ई अधिनियम जो है शिक्षा का अधिकार 2009 की विशेषताएं था और ये कुछ कुछ चीज़ें निषेध भी किया गया है इसके अंतर्गत। तो ये सभी पॉइंट यहाँ से आपको पता होना चाहिए। अब है शिक्षा और फोर एस। अब देखिए फोर एस क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना। फोर ए है ना, फोर ए यानी कि ए ए ए ए, ये फोर ए हो गया। अब ए ए ए का, का मतलब क्या होता है, अब इसके बारे में कह रहा है कि शिक्षा के अधिकार पर कैटरीना टोमासेवस्की, है ना, कैटरीना कैफ नहीं है, ये कैटरीना टोमासेवस्की है, इसका दृष्टिकोण जिन्होंने आगे फोर एस की अवधारणा को विकसित किया है दोस्तों। ये नाम याद रखिएगा, कैटरीना टोमासेवस्की ने ही दोस्तों फोर एस का अवधारणा विकसित किया है। और ये फोर ये क्या क्या है, कह रहा है कि जिसके अनुसार शिक्षा की शिक्षा यदि उपलब्ध कराई जाए तो यह एक सार्थक अधिकार हो सकता है। कह रहा है कि शिक्षा सार्थक रूप से सही होनी चाहिए और यह जो है उपलब्ध यानी कि अवेलेबल, सुलभ यानी कि एसेसेबल और स्वीकार यानी कि एक्सेप्टेबल और अनुकूल यानी कि एडेप्टेबल। ये चार ए आपको यहाँ पर मिल गया, अवेलेबल, एसेसेबल, एक्सेप्टेबल और एडेप्टेबल, ठीक है। तो ये चार ए का जो मतलब कि जिसने दिया है उसका नाम आप याद रखिएगा, पूछ सकता है कैटरीना टोमासेवस्की, है ना। चलिए तो अब इसके बारे में आगे कह रहा है कि प्रत्येक व्यक्ति जो है वो शैक्षिक ज्ञान से लाभ प्राप्त करने में सक्षम होना चाहिए, जो अपने बुनियादी ज्ञान को प्राप्त करने की इच्छा रखता है। अब देखिए जो अभी यहाँ पर आप पढ़े थे उपलब्ध, सुलभ, स्वीकार्य और अनुकूल, इसी को यहाँ पर डिटेल से दिया गया है दोस्तों, आप इसको डिटेल से यहाँ पर आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको मैं यहाँ से आगे चलता हूँ। सुलभ है, स्वीकार्य है और अनुकूल है। अगला जो पॉइंट है वो है शिक्षा के अधिकार के प्रचार के लिए दुनिया भर के प्रमुख संगठन। जी हाँ, शिक्षा के अधिकार के प्रचार के लिए बहुत सारे यहाँ पर संगठन भी बनाए गए हैं दुनिया में। अब जैसे कि सबसे इम्पोर्टेंट जो संगठन आप नाम सुने होंगे यूनेस्को, है ना। यूनेस्को का नाम सुने हैं, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. ये याद रखिएगा, फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा जाता है, United Nations Education Scientific and Cultural Organisation, ठीक है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी, है ना। बताइए कि यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी, इसका मुख्यालय कहाँ है। मैंने कई बार आप लोग को बता चुका हूँ जब टेस्ट ले रहे थे, ठीक है। और दूसरा जो है दोस्तों कि दूसरा जो शिक्षा के अधिकार के प्रचार करने के लिए रहता है वो है यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रेन फंड्स। तीसरा है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन और चौथा है वर्ल्ड बैंक। तो ये सभी किससे संबंधित है? तो ये सभी संबंधित है शिक्षा के अधिकार के प्रचार के लिए, है ना। और ये वर्ल्ड लेवल पर है आपका, ठीक है। तो ये सभी चीज़ आप यहाँ से ध्यान रखिएगा।
अगला पॉइंट है विद्यालयी व्यवस्था में परिवर्तन। जी हाँ, विद्यालयी व्यवस्था में क्या परिवर्तन हुआ है? कह रहा है कि शिक्षा के अधिकार के प्रावधानों के अनुसार विद्यालयों में प्रवेश। यहाँ पर कह रहा है कि शिक्षा के अधिकार के अंतर्गत विद्यालय व्यवस्था में निम्नलिखित परिवर्तन हुए हैं, है ना। क्या क्या परिवर्तन हुए हैं? तो शिक्षा के अधिकार के प्रावधानों के अनुसार विद्यालयों में प्रवेश होनी चाहिए। इसके अंतर्गत आपको यहाँ पर आपको काफ़ी पॉइंट दे दिया है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर दिया है नामांकन प्रक्रिया में बदलाव होनी चाहिए। तीसरा पॉइंट है कि विद्यालय में अधिनियम की सुनिश्चितता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर है दोस्तों अधिनियम के भाग तेरह का प्रासंगिक प्रावधान, इसको भी आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा, है ना। इसमें आपको दिया गया है कि अगर किसी प्रकार का उल्लंघन किया जाता है तो कितना जुर्माना वगैरह लगेगा, तो ये सभी चीज़ आपको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको देख लीजिएगा एक नज़र। नेक्स्ट अब हम जो अगला टॉपिक है वो है समावेशिक शिक्षा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है समावेशिक शिक्षा, और यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जाता है बहुत सारा, है ना। हर एक एग्जाम में समावेशी शिक्षा, चाहे वो सीटेट बीटेट या फिर प्रधान शिक्षक, देखिए जो सीटेट है बीटेट है, अगर जो मैं ये पढ़ रहे हैं तो उसमें भी काम देगा ना। सीटेट वाले लोग को भी ये काम देगा, ऐसा नहीं कि उसको नहीं काम देगा, वो उसको भी आपको ये सिलेबस ही है, है ना, उसके लिए भी ये सिलेबस है और आपके लिए भी है, ठीक है। उसमें भी आपको सीटेट में भी ये चीज़ पूछा जाता है ना, समावेशी शिक्षा के बारे में, है कि नहीं। अभी जो आरटीई पढ़े उसके बारे में हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, आप देख लीजिएगा उठा करके। चलिए तो देखते हैं आखिर समावेशी शिक्षा क्या होता है। कहा रहा है कि समाज के ऐसे बच्चे जिन्हें निःशक्त यानी कि डिसेबल्ड कहा जाता है, जिनमें किसी प्रकार की शारीरिक अपंगता होती है, है ना, प्रारंभ से ही इस प्रकार के अपंग बच्चों के प्रति समाज का दृष्टिकोण क्या रहा है, निम्नवत रहा है, है ना, गंदे सोच रहे हैं। कह रहा है कि समाज ऐसे बच्चों को सदैव हीन दृष्टिकोण से देखता है, देखता है। कह रहा है कि जिसके कारण ये बच्चे हर क्षेत्र में क्या होते हैं, पिछड़ जाते हैं, है ना। किंतु धीरे धीरे समाज के सामाजिक सोच एवं विचारधारा में परिवर्तन हुआ है और परिणाम स्वरूप यह हुआ कि आज समावेशी शिक्षा की अवधारणा पर जोर दिया जा रहा है और समाज के अपंग बच्चे को विशेष आवश्यकता वाले बच्चे के रूप में संबोधित किया जा रहा है। कह रहा है कि आज के समय में समावेशी शिक्षा एक बृहद अवधारणा बन चुकी है और इसके अंतर्गत विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के साथ साथ उपेक्षित वर्ग के बालकों, पिछड़े बालकों को भी शामिल किया गया है, है ना। समावेशी शिक्षा में जो अपंग बालक थे उनको तो शामिल किया गया ही है और उनके साथ साथ जो पिछड़े बालक थे, है ना, उपेक्षित वर्ग के बालक थे, उनको भी इसमें शामिल किया गया है समावेशी शिक्षा में। समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या होता है, इसकी क्या अवधारणा है, तो इसको थोड़ा सा देख लीजिए, है ना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारा पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। कह रहा है कि समावेशी शिक्षा एक आधुनिक शिक्षा प्रणाली है। साधारण शब्दों में जब हम सभी बालकों को उनके धर्म, जाति, संस्कृति, उनकी क्षमता और निर्योग्यता के आधार पर कक्षा में अलग-अलग न करके विभिन्न संसाधनों का प्रयोग करके सबके साथ एक समान शिक्षा देते हैं और ऐसी व्यवस्था को ही क्या कहते हैं दोस्तों, समावेशी शिक्षा कहते हैं। यानी कि सभी बच्चों को क्या करना है हमें, तो एक साथ शिक्षा देना है, ठीक है। उसमें न ही धर्म, जाति, संस्कृति, है ना, क्षमता, निर्योग्यता, किसी भी आधार पर उनको अलग नहीं करना है हमें, ठीक है। कह रहा है कि समावेशी शिक्षा से अभिप्राय ऐसी शिक्षा प्रणाली से है जिसमें सभी छात्रों को बिना किसी भेदभाव के सीखने सिखाने के समान अवसर मिलना चाहिए। तो ये है समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा का इतिहास क्या है, थोड़ा सा इसका इतिहास भी जान लीजिए, है ना, क्योंकि ये इतिहास शुरू हुआ है अमेरिका और कनाडा से, ठीक है, वहीं से शुरू हुआ था समावेशी शिक्षा। कह रहा है कि समावेशी शिक्षा का एकीकरण के सिद्धांत की ऐतिहासिक जड़ें कनाडा और अमेरिका से जुड़ी हुई है। अंतर्राष्ट्रीय पटल पर समावेशी शब्द का प्रादुर्भाव नब्बे के दशक के मध्य हुआ था। कह रहा है कि उन्नीस सौ चौरानवे में सलमांका यानी कि स्पेन में दोस्तों एक सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में, है ना, और ये कहाँ हुआ था, तो सलमांका स्पेन में हुआ था। और यहाँ पर ये यूनेस्को के द्वारा विशेष शैक्षिक आवश्यकताओं पर एक विश्व सम्मेलन आयोजित किया गया था। किसके द्वारा, तो यूनेस्को के द्वारा। ये भी चीज़ यहाँ से नोट कर लेना है। कह रहा है कि जिसमें सभी बालकों को एक समान शिक्षा सुलभ कराने का प्रण लिया गया था, है ना। उसी समय ये प्रण लिया गया था कि जितने बच्चे हैं उसको एक समान शिक्षा सुलभ कराया जाए। और इस सम्मेलन में बानवे देशों ने भाग लिया था और 25 अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने इसमें शिक्षा को एक मौलिक अधिकार मानने का प्रस्ताव पारित किया था दोस्तों। तो ये शुरू, इसका इतिहास आप जान लिए। उन्नीस सौ चौरानवे में एक सम्मेलन हुआ था, यूनेस्को यूनेस्को के द्वारा ये सम्मेलन करवाया गया था अल्मा अल्मांका में, है ना, स्पेन में हुआ था ये सम्मेलन, जिसमें बानवे देश भाग लिया और 25 अंतर्राष्ट्रीय संगठन भाग लिया। और ये उन लोगों ने मतलब कि एक इस सम्मेलन में एक निर्णय यही हुआ कि जितने भी बच्चे हैं उनको समान शिक्षा दी जाए। समावेशी शिक्षा का उद्देश्य क्या होनी चाहिए, है ना, और उद्देश्य इसका क्या है, तो इसका उद्देश्य यही है कि समावेशी शिक्षा के माध्यम से विकलांग बालकों को मुख्य धारा में लाना, ठीक है, जो पिछड़े बालक हैं उनको मुख्य धारा में लाना, है ना, विद्यालय में सभी विकलांग बालकों का प्रवेश एवं ठहराव सुनिश्चित करना। तीसरा है कि सामाजिक सहभागिता के जरिए बालकों की अधिगम एवं अन्य क्षमताओं का विकास करना। चौथा है कि उच्च शिक्षा में विकलांगों से संबंधित अनुसंधान कार्य को बढ़ावा देना। पांचवा है कि विकलांग बालकों के लिए विशेष पाठ्यक्रम, संसाधन एवं शिक्षण विधियों का निर्माण करना। और छठा है कि विकलांग बालकों की समस्या व उनके समाधान तथा अधिकारी के प्रति बालकों के अभिभावक एवं समाज को जागरूक करना। तो ये है इसका उद्देश्य दोस्तों। अब है समावेशी शिक्षा का महत्व और इसकी क्या आवश्यकताएं हैं।
समावेशी शिक्षा के महत्व एवं आवश्यकता को निम्न बिंदुओं के आधार पर समझ सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारा पॉइंट दिया गया है, जैसे कि समावेशी शिक्षा बालकों में उच्च उम्मीदें जगाने का कार्य करती है, ठीक है, क्योंकि सभी बच्चों को एक साथ मिला करके, है ना, यहाँ पर शिक्षा दी जाती है तो बच्चों में उम्मीदें क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। समावेशी शिक्षा प्रत्येक बालक की व्यक्तिगत शक्तियों एवं क्षमताओं का विकास करने में सहायक होता है। समावेशी शिक्षा जो है वो सम्मान और अपनेपन की विद्यालय संस्कृति के साथ साथ व्यक्तिगत मतभेदों को स्वीकार करने में भी अवसर प्रदान करता है। प्रत्येक बालक स्वाभाविक रूप से सीखने के लिए अभिप्रेरित होता है। समावेशी शिक्षा जो है ये बालक को अपने लक्ष्य प्राप्ति के लिए प्रेरित करता है। तो ये इसका महत्व हुआ दोस्तों और इसकी आवश्यकता हुआ, ठीक है। इसमें अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर दिया गया है कि कला समेकित शिक्षा। जी हाँ, समावेशी शिक्षा भी आप देख लिए, अब है कला समेकित शिक्षा। देखिए वर्तमान समय में ना इस पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, ठीक है। बच्चों को खेलने कूदने, है ना, कला से संबंधित संगीत हो गया, है ना, ये सभी चीज़ अलग अलग चीज़ों के माध्यम से बच्चों को स्कूल में, है ना, विद्यालय में, कक्षा में, ये सब के माध्यम से बच्चों को सिखाने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। क्योंकि बच्चे पढ़ते पढ़ते एक ही चीज़ पढ़ते पढ़ते बोर हो जाते हैं, इसीलिए कला समेकित शिक्षा वर्तमान समय में ये काफ़ी विकास कर रहा है। कहा है कि कला समेकित शिक्षा के माध्यम से विद्यालय परिवेश एवं कक्षाई शिक्षण में बदलाव, है ना, कक्षा शिक्षण में क्या हो रहा है, धीरे धीरे बदलाव हो रहा है। कह रहा है कि विद्यालयों के सृजनात्मक क्षमता के विकास में कला की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और कला की विद्यार्थियों की संवेदनाओं को झकझोरती है, बल्कि अन्य विषयों के ज्ञान को प्राप्त करने तथा उन्हें समझने का बहु परि बहु परिप्रेक्ष्य जन नजरिया भी देती है। कह रहा है कि विद्यालयीन शिक्षा में कला की भूमिका सिर्फ एक विषय के रूप में नहीं है, बल्कि कला एक रोचक शिक्षण प्रक्रिया के रूप में देता है ना। बच्चे पढ़ते पढ़ते ऊब जाते हैं, तो इसी वजह से इसको यहाँ पर शामिल किया गया है ताकि बच्चे का जो है मन लगा रहे, है ना। और खेल कूद में, कला में बच्चों को ज़्यादा मतलब कि इंटरेस्ट भी होता है, है कि नहीं। आगे है कि कला समेकित शिक्षा का अर्थ है और इसका अवधारणा। कह रहा है कि सीखने सिखाने की प्रक्रिया में कला का समावेश करना ही कला समेकित शिक्षा कहलाता है दोस्तों, है ना। सीखने सिखाने की प्रक्रिया में ही क्या है तो कला का समावेश करना, यानी कला को शामिल करना ही कला समेकित शिक्षा कहलाता है। कह रहा है कि प्रायः ऐसा देखा गया है कि कला की प्रक्रियाओं में बच्चों को अत्यधिक आनंद आता है, बिल्कुल सही है, है ना। कला जब जब शुरू हो जाता है तो बहुत ही आनंद आता है, है ना, और दिमाग यहाँ पर फ्रेश हो जाता है। आगे यहाँ पर कह रहा है कि इससे आ, हाँ, कह रहा है कि कला की कई विधाओं, है ना, कला की कई विद्याओं विद्याओं जैसे कि हस्तकला के अंतर्गत चित्रकला, मूर्तिकला, कई प्रकार के शिल्प जैसे कि मुखौटा बनाना, अन्य सामग्रियों से कई कलात्मक वस्तुओं का निर्माण करना, प्रदर्शन कलाओं में नाटक, नृत्य, संगीत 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 आदि विषयों के साथ जुड़कर कक्षा को आनंद आनंददायी और रुचिकर बनाया जा सकता है। तो ये सभी चीज़ है दोस्तों <coughs> कला से संबंधित आपका, ठीक है।
और यही से आपको इसमें जोड़ा जाता है आपके सब्जेक्ट में, और आपके सब्जेक्ट को क्या किया जाता है और भी आनंदित बना दिया जाता है। कला समेकित शिक्षा और शिक्षक कह रहा है कि कला समेकित शिक्षा के लिए शिक्षक को कला का विशेषज्ञ होना आवश्यक नहीं है। जी हाँ, विशेषज्ञ होना आवश्यक नहीं है, लेकिन कुछ जानकारियाँ तो होनी चाहिए ना। अब कला से संबंधित कोई शिक्षक को कुछ जानकारियाँ ही नहीं है तो कैसे फिर बताएंगे, है ना। कुछ जानकारियाँ तो होनी चाहिए, है ना। विशेषज्ञ तो नहीं जरूरी है, लेकिन जानकारियाँ होनी चाहिए। कह रहा है कि परंतु शिक्षक दृष्टि कलात्मक हो, उसे कला विद्याओं की थोड़ी समझ भी होनी चाहिए, जिसका समावेशन शिक्षक समझदारी से विभिन्न विषयों में कर सके, है ना। कला का समावेशन कर सके समझदारी से। कह रहा है कि इसके लिए यह आवश्यक है कि विद्यालय की संपूर्ण गतिविधियों में बच्चों को स्वतंत्र रूप से अपनी भागीदारी सुनिश्चित करने का अवसर भी मिलना चाहिए। कह रहा है कि इस प्रक्रिया में शिक्षक को एक सशक्त योजना बनानी चाहिए तथा इस योजना में कुछ नवीनता, कलात्मकता हो, जैसे खड़े होने बैठने के सही तथा सीधे तरीके सिखाना, विभिन्न प्रकार की प्रार्थनाएं, गीत संगीत, नाटक, मूल अभिनय, ये सभी चीज़ इसमें शामिल किया जाना चाहिए। ठीक है, अगला जो पॉइंट है वो है कला समेकित शिक्षा के माध्यम से कक्षाई शिक्षण में बदलाव, है ना। कला समेकित शिक्षा के माध्यम से दोस्तों कक्षाई शिक्षण में वर्तमान में क्या हो गया, बदलाव हो गया। क्या क्या बदलाव हो सकता है, है ना, कौन कौन विषय में आप क्या क्या चीज़ जोड़ सकते हैं, है ना। जैसे कह रहा है कि जैसे कुछ विषयों के साथ उदाहरण दिए गए हैं। पहला है कि भाषा व कला समेकित शिक्षा, यानी कि भाषा के साथ, यानी कि लैंग्वेज के साथ आप यहाँ पर कला संबंधित चीज़ें आप जोड़ सकते हैं। ठीक है, दूसरा है गणित एवं कला समेकित शिक्षा, है ना, गणित के साथ आप जोड़ सकते हैं। और तीसरा है पर्यावरण एवं कला समेकित शिक्षा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि कक्षा कक्ष शिक्षण की प्रकृति परंपरागत, बाल केंद्रित, लोकतंत्रात लोकतांत्रिक और सृजनात्मक आदि। चलिए इसको भी हम देख लेते हैं, जो भी मेन मेन यहाँ पर टॉपिक होगा, पॉइंट होगा, हम उसको देखेंगे। कह रहा है कि दोस्तों कक्षा कक्ष विद्यालय की विद्यालय की एक ऐसी भौतिक व्यवस्था है। जी हाँ, कक्षा कक्ष जो है ये विद्यालय की एक ऐसी भौतिक व्यवस्था है जहाँ शिक्षकों की सहायता से विद्यार्थियों को ज्ञान प्रदान किया जाता है। कक्षा में क्या होता है, है ना, कक्षा क्या है तो एक विद्यालय का ऐसा भौतिक व्यवस्था है जहाँ शिक्षक के सहायता से ही बच्चों को ज्ञान दिया जाता है। कह रहा है कि भौतिक संरचना के दृष्टिकोण के अनुसार कक्षा कक्ष विद्यालय की एक सरल इकाई है, किंतु कक्षा को मात्र एक भौतिक इकाई नहीं माना जा सकता है। इसके माध्यम से चलने वाली प्रक्रियाओं की समझ के लिए इसके दायरे को भी विस्तृत करना चाहिए। कक्षा कक्ष को ज्ञान के स्तर का पर्याय माना जा सकता है। कक्षा की अवधारणा जो है वो पश्चिमी देशों में 400 साल तथा भारत में 200 साल पुराना, आज विश्व भर में शिक्षा के मुख्य आधारशिला कक्षा ही है आपका। कक्षा कक्ष के विविध स्वरूप यहाँ पर दिए गए हैं।
है ना। कक्षा कक्ष के विविध स्वरूप, जैसे कि कक्षा कक्ष के विविध स्वरूप दिखाई में दिखाई देते हैं, जैसे कि पारंपरिक कक्षा, सृजनात्मक, नवाचारी, बाल केंद्रित कक्षा या फिर लोकतांत्रिक कक्षा, है ना। तो ये कक्षा कक्ष के विविध स्वरूप हैं आपका। आ, इसी को आपको आगे दिया गया है कि बाल केंद्रित कक्षा की क्या विशेषताएं हैं, है ना। तो बाल केंद्रित कक्षा की विशेषताएं हैं कि इसमें विचार विमर्श या खेल के माध्यम से अधिगम होता है, है ना। बाल केंद्रित है यानी कि बच्चों से संबंधित केंद्रित रहेगा ये, है ना। कह रहा है कि इसमें शिक्षक मात्र अधिगम स्रोत नहीं है, बल्कि विद्यार्थी एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया द्वारा सीखते हैं, यानी कि खेल प्रक्रिया के माध्यम से सीखते हैं। आ, तीसरा है कि करके सीखने को महत्व दिया जाता है दोस्तों, और इसके द्वारा छात्रों में कौतूहल उत्पन्न कर उन्हें चिंतन के लिए प्रेरित किया जाता है। नेक्स्ट है कि इसमें छात्र अनुभव या पुनरावृत्ति करके सीखते हैं। और पांचवा है कि यह विद्यार्थियों को सफलता तथा आनंद प्रदान करता है। और छठा है कि इसमें बालक में आत्मविश्वास, निर्णय क्षमता, तर्क क्षमता, विश्लेषण क्षमता का विकास होता है। ठीक है, तो इसकी विशेषताएं हो गया। कक्षा कक्ष संचालन से संबंधित दिया है कि कक्षा, किसी भी कक्षा कक्ष में विद्यार्थी एवं शिक्षक दोनों ही महत्वपूर्ण होते हैं, है ना। बिना विद्यार्थी के शिक्षक नहीं, बिना शिक्षक के विद्यार्थी नहीं, है ना। कह रहा है कि विद्यार्थी एवं शिक्षक कक्षा कक्ष के ऐसे दो घटक हैं जो जो एक ऐसे वातावरण का निर्माण करते हैं जहां अधिगम प्रक्रिया सुचारू रूप से होती है और कक्षा कक्ष की अधिगम प्रक्रिया दोनों घटकों के संयुक्त प्रयासों से आरंभ होती है। परंतु इस प्रक्रिया को जारी रखने एवं उनके सफल संचालन में शिक्षक की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। कक्षा कक्ष प्रबंध की आवश्यक बातें क्या यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। कह रहा है कि किसी भी कक्षा कक्ष के प्रबंध हेतु निम्न बिंदुओं पर ध्यान देना आवश्यक है। पहला है मानव संसाधनों का प्रबंधन, दूसरा है भौतिक संसाधनों का प्रबंध और तीसरा है समय का प्रबंध। ये तीन चीज़ इंपॉर्टेंट है प्रबंध करने के लिए कक्षा कक्ष के प्रबंध की आवश्यक बातें। अब है कक्षा कक्ष की व्यवस्था के घटक, है ना। व्यवस्था के क्या क्या घटक होनी चाहिए, है ना, क्या क्या व्यवस्था होनी चाहिए। तो व्यवस्था है जैसे कि कक्षा की सफाई साफ सुथरा होनी चाहिए, है ना। दूसरा है कि छात्रों के बैठने की व्यवस्था होनी चाहिए, रोशनी होनी चाहिए, हवादार होनी चाहिए, श्यामपट होनी चाहिए और चौक डस्टर होनी चाहिए और अन्य शिक्षक सहायक सामग्रियाँ होनी चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर कि कक्षा कक्ष शिक्षण व्यवस्थाएँ, है ना, व्यवस्थाएं को प्रभावित करने वाले कारक, यानी कक्षा कक्ष जो शिक्षण व्यवस्था है इसको भी प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक है, जैसे कि कक्षा का अनुशासन, है ना, छात्रों के कक्षा में उपलब्ध भौतिक संसाधन, कक्षा को उपलब्ध समय, छात्र शिक्षक संबंध, विभिन्न तकनीकी साधन, छात्रों की सहभागिता, शिक्षण विधि, शिक्षक का शिक्षण कौशल तथा विषय ज्ञान, कक्षा का स्वरूप। ठीक है, तो ये था दोस्तों कक्षा कक्ष शिक्षण की प्रकृति, परंपरागत बाल केंद्र, परंपरागत बाल केंद्रित, लोकतांत्रिक और सृजनात्मक। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, यहाँ से भी एक दो प्रश्न आपको पूछ सकता है।
अब है अगला टॉपिक की पाठ्य सहगामी व सहशैक्षिक क्रियाएं। जी हाँ, पाठ्य सहगामी यानी कि पाठ को सहायता देने वाली क्रियाएं कौन-कौन सी होती है ना। आपको पाठ को क्लियर करने के लिए, पाठ को याद कराने के लिए, पाठ को समझने के लिए, है ना, कुछ कुछ यहाँ पर सहगामी क्रियाएं होती है, उसके बारे में यहाँ पर देखेंगे, है ना। सहशैक्षिक क्रियाएं, इसका महत्व क्या है, इसका योजना एवं क्रियान्वयन के बारे में, गतिविधियाँ, कला, खेल इत्यादि के बारे में यहाँ पर देखेंगे। चलिए इसको देखते हैं और अच्छे से इसको समझते हैं। सबसे पहले पाठ्य सहगामी क्रियाएं। कह रहा है कि पाठ्य सहगामी क्रियाएं का अर्थ होता है पाठ्य या पाठ्यक्रम के साथ चलने वाला या उसका अनुसरण करने वाला, अर्थात ऐसे क्रियाकलाप या गतिविधि जो पाठ्यक्रम के साथ साथ चलते हो अथवा संपन्न किए जाते हो, उन्हें ही विस्तृत रूप में पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप कहा जाता है, है ना। अब देखिए इसमें और भी डिटेल से आप इसको समझ सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में छात्रों को केवल पाठ्य पुस्तक तक सीमित न रख करके उनकी जिज्ञासा को विस्तृत क्षेत्र प्रदान करने के उद्देश्य से ही पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप को विकसित किया गया है, है ना। सिर्फ आपको शिक्षा में ही जोड़ करके रखा जाए, है ना, आपको खेल कूद से हटा करके रखा जाए, तो इससे आप शिक्षे, शिक्षा को अच्छे तरीके से ग्रहण नहीं कर सकते हैं। कह रहा है कि बच्चे के मन मस्तिष्क में जो शिक्षा एक बोझ का रूप धारण कर लेती है, उसे पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप के द्वारा ही इसको क्या किया जाता है, तो इसको दूर किया जाता है या फिर कम किया जा सकता है, है ना। अब देखिए आपको पढ़ाया भी जा रहा है, खिलाया भी जा रहा है, है ना, संगीत के माध्यम से, आपको नृत्य के माध्यम से, है ना, बहुत सारे चीज़ों के माध्यम से। यानी कि पाठ्य जो आपका है, जो पाठ्यक्रम है, उसको पूर्ण करने के लिए ये सहगामी क्रियाएं हैं, है ना। कह रहा है कि छात्रों में आए दिन तनाव या अवसाद की जो समस्या उत्पन्न हो रही है, उससे भी निपटने की, निपटने पे ऐसी गतिविधियां कारगर सिद्ध हो रही है। इन गतिविधियों के माध्यम से छात्र जो है वो रुचिपूर्ण तरीके से शिक्षण अधिगम में भाग लेते हैं। आगे है कि वर्तमान समय में यह भी देखने को मिलता है कि छात्र एक ही तरह की शिक्षा से ऊब जाते हैं। वे कक्षा में नई नई गतिविधियां करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं और ऐसे में पाठ्य आधारित क्रिया उनके जिज्ञासा को शांत करती है। यह बच्चों में उनकी छिपी हुई प्रतिभा को भी बाहर निकालने में मदद करती है। जैसे कुछ छात्र पठन पाठन में क्या होते हैं, कम रुचि रखते हैं, जबकि अन्य क्रियाओं में वे जल्दी सीखते हैं। ऐसे में ऐसे में वे वो भी अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं, जैसे कि पेंटिंग, शिल्प, कला, खेल, क्विज, सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता, ओरिगेमी, गायन, वादन, सजावट, रंगोली, योग, बनावटी, बागवानी, क्रिकेट, कबड्डी, सामूहिक प्रार्थना। तो बहुत सारी ऐसे चीज़ें हैं, पाठ्य सहगामी क्रियाएं हैं, ये सभी इसके अंतर्गत आता है दोस्तों। कह रहा है कि इत्यादि कुछ ऐसी ही क्रियाएं हैं जिन्हें इनडोर और आउटडोर में भी विभाजित किया जाता है। मतलब कि आप घर में रह करके खेल सकते हैं या फिर फील्ड में जा कर के आप खेल सकते हैं। ठीक है, कह रहा है कि इस प्रकार पाठ्य सहगामी क्रियाओं की आवश्यकता और भी बढ़ जाती है। यह छात्रों के बौद्धिक, नैतिक, शारीरिक, भावात्मक विकास में सहायता करता है, जो उनके सर्वांगीण विकास का एक सूचक होता है। इसे पाठ्यक्रम का बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है। यह मुख्य पाठ्यक्रम के पूरक के रूप में कार्य करता है और छात्रों के व्यक्तित्व के विकास करने, साथ ही कक्षा शिक्षण को मजबूत करने इसकी बड़ी भूमिका है। और इस प्रकार गतिविधि ने, गतिविधि से न केवल छात्रों का भविष्य उज्जवल होता है, बल्कि उनमें बौद्धिक, सामाजिक, नैतिक, भावात्मक और सौंदर्य विकास भी समुचित उसमें विकास हो जाता है बच्चों में। अतः छात्रों के समुचित विकास के लिए पाठ्य सहगामी क्रियाओं का बढ़ चढ़ कर के प्रयोग शिक्षा के क्षेत्र में किया जा रहा है। वर्तमान समय में यह क्रियाकलाप छात्रों के विकास में लाभकारी सिद्ध हो रहा है। विद्यालय भवन में छात्रों की उपस्थिति को पर्याप्त रूप से बनाए रखने में पाठ्य सहगामी क्रियाओं का बहुत बड़ा योगदान है। छात्रों के बीच में ही विद्यालय छोड़ना, है ना, जो छोड़ दिया जाता था, इसको छोड़ने की जो समस्या थी उसे भी बहुत हद तक समाप्त किया जा सकता है ये पाठ्य सहगामी क्रियाओं से। ठीक है, चलिए और भी यहाँ पर बहुत चीज़ आपको दिया गया है, तो हम चलते हैं दोस्तों अब आगे की पाठ्य सहगामी गतिविधियों से संबंधित, है ना, पाठ्य सहगामी गतिविधियाँ के बारे में यहाँ पर दिया गया है। तो इसमें बहुत सारी गतिविधियाँ हैं दोस्तों, यहाँ से आप देख सकते हैं। आप देखिए आगे आपको यहाँ पर दिया गया है कुछ पाठ्य सहगामी गतिविधियाँ निम्नलिखित हैं, है ना। जैसे कि यहाँ पर इंडोर होने वाली पाठ्य सहगामी गतिविधियाँ, मतलब कि आप घर में रह करके ये सब गतिविधियाँ आप कर सकते हैं, जैसे कि नाटक, नृत्य है, संगीत है, नाटक है, सजावट है, चित्रकला, रंगाई है, कला शिल्प है, चमड़े का काम है, कार्डबोर्ड का काम है, है ना, सिलाई है, क्ले मॉडलिंग है, प्राथमिक चिकित्सा है, रंगोली है, है ना, बुक वाइंडिंग है, वाद विवाद है। तो ये सब हो गया इंडोर, है ना, इंडोर गेम और आउटडोर गेम, है ना। तो ये दो प्रकार अब यहाँ पर आपको बांटा गया है। पाठ्य सहगामी क्रियाएं हैं ये सभी चीज़, है ना। सामूहिक परेड, योग, सामूहिक ड्रिल, व्यायाम हो गया, साइकिल चलाना, क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल खेलना, कबड्डी, खो खो खेलना, है ना, सामूहिक प्रार्थना करना, बागवानी करना, लंबी पैदल यात्रा करना, सुबह की सभा, पर्यावरण रख रखाव। तो ये सभी हो जाएगा आउटडोर गेम के अंतर्गत, है ना, यानी मतलब कि आउटडोर पाठ्य सहगामी क्रियाएँ। ठीक है, चलिए अब है कि शिक्षण में पाठ्य सहगामी क्रियाओं का क्या महत्व है, वो आपको यहाँ पर दिया गया है। बहुत सारे पॉइंट हैं यहाँ पर महत्व से संबंधित, आप इसको यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, पाठ्य सहगामी क्रियाओं का यहाँ पर महत्व है। और नेक्स्ट में आपको दिया गया है दोस्तों कि पाठ्य क्रम गतिविधियों के आयोजन में शिक्षक की क्या भूमिका होती है, है ना, वो भी आपको यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, पाठ्यक्रम गतिविधियों के आयोजन में शिक्षक की भूमिका, जैसे कि पहला दिया है कि शिक्षक को एक अच्छा योजनाकार होना चाहिए ताकि विभिन्न गतिविधियों को व्यवस्थित ढंग से पूरा किया जा सके।
ठीक है, ये पीडीएफ जब मिलेगा ना तो उसको एक बार दो दो बार ज़रूर आप रीडिंग यहाँ से दीजिएगा, ठीक है। और जो लोग अभी हमारे ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो उनको तो पीडीएफ नहीं मिल पाएगा, तो आप हमें पीडीएफ लेने के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं seven eight five seven eight two four three one zero, ये हमारा नंबर है। आप इस पर कॉन्टैक्ट करके पीडीएफ से संबंधित जानकारी ले सकते हैं कि कैसे आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए दूसरा यहाँ पर दिया है कि शिक्षक की क्या भूमिका होती है पाठ्यक्रम गतिविधियों के आयोजन में। तो कह रहा है कि शिक्षक का कर्तव्य ये होना चाहिए कि वह पाठ्यक्रम गतिविधियाँ प्रदर्शन करते हुए बच्चों को अधिक से अधिक अवसर दे, है ना। शिक्षकों को एक अच्छा आयोजक होना चाहिए ताकि छात्रों को उसका अधिकतम अनुभव मिल सके दोस्तों, है ना। चौथा पॉइंट दिया है कि शिक्षक को बिना किसी भेदभाव के सभी बच्चों को समान अवसर प्रदान करने चाहिए। और पांचवा यहाँ पर दिया है कि शिक्षकों को निदेशक, रिकॉर्डर, मूल्यांकनकर्ता, प्रबंधन, निर्णय निर्माता, सलाहकार, प्रेरक, कंप्यू कंप्यूटरेटर, समन्वयक के रूप में भी कार्य करना चाहिए ताकि छात्र और बच्चे जो हैं वो सह पाठ्यक्रम गतिविधियों के अधिक से अधिक श्रेष्ठ पहलुओं का फ़ायदा हो सके, ठीक है। कुछ सुझाव भी यहाँ पर दिए गए हैं, ये सुझाव भी आप देख सकते हैं, है ना। बहुत सारे सुझाव यहाँ पर आपको दिए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि पाठ्य सहगामी क्रियाओं की योजना एवं क्रियान्वयन, है ना। तो इसकी क्या योजना होनी चाहिए, क्या क्रियान्वयन आपको यहाँ पर दिया है, है ना। पहला है केंद्रीयकरण होना चाहिए, दूसरा पर्यवेक्षण होना चाहिए, तीसरा है पाठ्य सहगामी क्रियाओं में विद्यार्थियों का भाग लेना, ये सब चीज़ आपको बता दिया गया है, स्थान तथा सदस्यता, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों यहाँ पर कि पाठ्य सहगामी गतिविधियाँ, कला, खेल इत्यादि का क्या महत्व है, ये आपको दिया है, है ना। तो इसका बहुत सारे महत्व है, जैसे कि शारीरिक विकास संबंधी क्रियाएं, है ना, साहित्यिक क्रियाएं, सांस्कृतिक क्रियाएं, सृजनात्मक क्रियाएं, है ना, सामाजिक क्रियाएं, राष्ट्रीय क्रियाकलाप, रुचि कार्य, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, विद्यालय में आकलन और मूल्यांकन। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, है ना। अभी दो टॉपिक और बचा हुआ है तो किन्हीं को यहाँ से भागना नहीं है, है ना। विद्यालय में आकलन एवं मूल्यांकन की व्यवस्था और आकलन और मूल्यांकन, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया और आप लोग को भी जरूर पूछा जाएगा। कम से कम दो से तीन सवाल यहाँ से आपको पूछ लिया जाएगा आकलन और मूल्यांकन से। कह रहा है कि सतत और व्यापक मूल्यांकन, आकलन, प्रगति पत्रक आकलन। चलिए इसको देखते हैं डिटेल से। देखिए आकलन क्या होता है और मूल्यांकन क्या होता है। कह रहा है कि आकलन और मूल्यांकन दोनों का उद्देश्य जो है वो बच्चों की अभिव्यक्ति, क्षमता, अनुभूति आदि का मापन करना है। आकलन जो है दोस्तों एक संक्षिप्त प्रक्रिया है और मूल्यांकन एक व्यापक प्रक्रिया है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। आकलन क्या है तो एक संक्षिप्त प्रक्रिया है, जबकि मूल्यांकन क्या है तो एक व्यापक प्रक्रिया है, है ना, बहुत बड़ा प्रक्रिया है। कह रहा है कि मूल्यांकन जो है किसी भी शैक्षिक कार्यक्रम में किसी भी पक्ष के विपक्ष, पक्ष के विपक्ष में विषय में सूचना एकत्र करना तथा उसकी जांच करके व्याख्या करना होता है, ये होता है मूल्यांकन।
आकलन व मूल्यांकन से बच्चों में सतत एवं व्यापक आकलन का पता चलता है तथा उसकी प्रगति के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है। आकलन और मूल्यांकन से ही प्रगति पत्र बना करके बच्चे के विकास के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो ये है आकलन और मूल्यांकन। अब यहाँ पर है विद्यालय आधारित मूल्यांकन, ठीक है। तो विद्यालय आधारित मूल्यांकन क्या होता है, तो कह रहा है कि यहाँ पर देखिए, यहाँ से आप पढ़िएगा, विद्यार्थी के अंदर जो भी कमियाँ हैं उसका पता लगा करके उसको दूर करना विद्यालय आधारित मूल्यांकन के भीतर आता है, है ना। जो भी उसके अंदर कमियाँ हैं उसको दूर करना ही इसके अंतर्गत आता है। कह रहा है कि इससे शिक्षक को छात्रों की प्रगति के बारे में संपूर्ण जानकारी यहाँ से प्राप्त होती है। इस आकलन की धुरी का केंद्र कौन होता है, तो धुरी का केंद्र होता है शिक्षक, है ना। और यह आकलन एक निश्चित अंतराल पर किया जाता है, है ना, तथा योगात्मक प्रकार का होता है। विद्यार्थियों को आगे सुधार करने में मदद करने के लिए प्रक्रिया निर्धारित होती है। इससे शिक्षक अपना प्रगति पत्रक तैयार करता है तथा विद्यालय प्रबंधन तथा बच्चों के माता-पिता से मिलकर होने वाली कमियों को दूर करने का प्रयास करता है, ठीक है। और आकलन के देखिए प्रकार कितने होते हैं दोस्तों, तो ये प्रकार आप नोट कर लीजिएगा। आकलन के प्रकार जैसे कि निर्माणात्मक या फिर रचनात्मक आकलन, दूसरा है योगात्मक या फिर संकलनात्मक आकलन, तीसरा है निदानात्मक आकलन। तो ये तीन आकलन आप पूछा जाएगा एग्जाम में कि आकलन कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। ऑप्शन में भी आपको छांटने के लिए दे सकता है। यहाँ पर पॉइंट है कि आकलन व मूल्यांकन की कौन-कौन सी विधियाँ हैं, वो आपको विधियाँ यहाँ पर दिया गया है, है ना। तो ये आप यहाँ से देख लीजिएगा कौन-कौन सी यहाँ पर विधि है। और अगला पॉइंट है कि आकलन के प्रकार, है ना, आकलन के कौन-कौन से प्रकार अभी आप देखे थे, रचनात्मक आकलन, है ना, रचनात्मक आकलन, संकलनात्मक आकलन और निदानात्मक आकलन। तो इसी को यहाँ पर डिटेल से आपको यहाँ पर दे दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए गुड महोदय के द्वारा और मर्सेल के अनुसार क्या बताया गया है आकलन के बारे में, ये यहाँ से आप नोट कर लीजिएगा। गुड के अनुसार कहा गया है कि निदान का अर्थ है अधिगम संबंधित समस्याओं एवं कमियों का स्वरूप का निर्धारण, और मर्सेल के अनुसार है कि जिस शिक्षण में छात्रों की विशिष्ट समस्याओं का निदान करने हेतु विशेष प्रयास किए जाते हैं उसे निदानात्मक परीक्षण कहा जाता है, ठीक है। चलिए आप देखिए निदानात्मक परीक्षण भी दो प्रकार के होते हैं दोस्तों, एक तो निरीक्षण परीक्षण और एक है निदानात्मक परीक्षण, ठीक है। तो ये भी यहाँ से देख लीजिएगा। अब इसी को यहाँ पर डिटेल में आपको दे दिया है निदानात्मक परीक्षण के प्रकार, ठीक है, निरीक्षण परीक्षण और निदानात्मक परीक्षण। अब हम आगे चलते हैं, वो है सतत और व्यापक मूल्यांकन। सतत और व्यापक मूल्यांकन क्या इसका अर्थ हुआ दोस्तों, तो इसमें कह रहा है कि शिक्षा की गुणवत्ता को सुधारने की दिशा में आकलन की महत्वपूर्ण भूमिका है, है ना। आकलन से ही पता चलता है कि बच्चे का विकास किस प्रकार से हो रहा है, किस चीज़ की कमियां हैं, किस चीज़ की कमी नहीं है, है ना। और फिर जो चीज़ कमी रहती है उसको पूरा किया जाता है, ठीक है। कह रहा है कि और विभिन्न हितधारकों की कई प्रकार से सहायता करता है। यह पता लगाकर कि बच्चे कितना सीख रहे हैं, है ना, इसी से यही पता चलता है कि बच्चा कितना सीख रहे हैं। सी सी ई विद्यार्थियों, अभिभावकों, शिक्षकों, प्रशिक्षकों, नीति निर्माताओं आदि को विवेकपूर्ण निर्णय लेने में सक्षम बनाता है। यह विद्यालय या कक्षा स्तर पर पाठ्यचर्या, शिक्षण शास्त्र और शिक्षक की भूमिकाओं को सक्रिय करता एवं जोड़ता है। ठीक है, तो इससे क्या फ़ायदा है, क्या हानियाँ हैं, ये आपको ये सभी चीज़ यहाँ पर दिया है। नेक्स्ट पॉइंट है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की क्या आवश्यकताएं हैं, है ना, क्या आवश्यकताएं हैं इसके बारे में आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो इसको भी आप यहाँ से डिटेल में पढ़ लीजिएगा, है ना, काफ़ी डिटेल से आपको यहाँ पर दिया हुआ है। आ, अब देखिए सतत और व्यापक मूल्यांकन के क्या दोष हैं ये भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है, क्या इसके दोष हैं, है ना, और क्या इसका आवश्यकताएं हैं, क्या लाभ है, ये भी आपको यहाँ से दिया हुआ है। चलते हैं हम कुछ और इसमें दिया हुआ है देख लेते हैं। प्रगति पत्रक के बारे में दिया हुआ है, है ना, प्रगति पत्रक का क्या उपयोग है ये आपको दिया हुआ है, है ना। तो प्रगति पत्रक का क्या उपयोग है दोस्तों ये भी यहाँ से आपको देखना है। देखिए हम आज यहीं तक रहने देते हैं और इसके बाद अभी दो टॉपिक और बचा हुआ है, समझ रहे हैं ना, दो टॉपिक और बचा हुआ है। तो इसमें हम दो टॉपिक कंप्लीट कर देंगे और इसमें जो आपका सवाल है यहाँ तक हम रहने देते हैं आज, है ना, यहाँ तक आप देख लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ से दो टॉपिक यहाँ पर बचा हुआ है, शिक्षण वृत्तीय विकास, और इसके अलावे एक टॉपिक और है यहाँ पर, और उस टॉपिक का नाम है आपका, देख लीजिए, विद्यालय में नेतृत्व व्यवस्था और शिक्षक, ठीक है। ये दो टॉपिक है, छोटा टॉपिक है, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको हम अगले क्लास में करवा देंगे। और इसके अलावे इसका क्वेश्चन आंसर भी हम कोशिश करेंगे कि अगले क्लास में इसका हम करवा दें दोस्तों, है ना। इसका क्वेश्चन आंसर भी आपको यहाँ से करवा दिया जाएगा और उसके बाद फिर आपका यूनिट फाइव कंप्लीट हो जाएगा कल, ठीक है। चलिए तो आज हम इतना ही रहने देते हैं और फिर अगले क्लास में हम मिलेंगे। इसका क्वेश्चन आंसर भी आपको दिया हुआ है, है ना। और इसमें अगर आप हमें हमारे क्लास में अगर आप जुड़ना चाहते हैं, अभी तक आप नहीं जुड़े हैं, और देखिए इसमें कुछ सिलेबस चेंज होने की भी बात कही जा रही है। और एग्ज़ाम तो आपको पता ही चली गया कि एग्ज़ाम जो होगी आपकी अब नवंबर, दिसंबर या फिर जनवरी भी जा सकता है, नेक्स्ट ईयर भी हो सकता है, ठीक है। तो इसमें जुड़ने के लिए आप हमें कांटेक्ट कीजिए इस नंबर पर, इस नंबर पर आप जुड़ सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर है और इसमें मात्र तीन सौ इक्यावन दोस्तों चार्ज रखा गया है ना, तीन सौ इक्यावन इस पर आप पे करके आप हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। पे कैसे करना है तो पेमेंट करने के लिए आप गूगल पे चलाते होंगे, फ़ोन पे चलाते होंगे, आप पेटीएम यूज़ करते होंगे या फिर व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं, अमेजन पे से भी कर सकते हैं, ठीक है। इसी नंबर पर करना है, ऊपर वाला जो नंबर है, नीचे वाला अगर ऊपर वाला पर नहीं होता है तो नीचे दो नंबर दिया गया है ये, इस पर भी आप कर सकते हैं, दो नंबर दिया गया है, है ना। दोनों में से किसी पर आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट लेकर के हमको भेज दीजिएगा, है ना। उसके बाद आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा और सभी पीडीएफ नोट्स आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। हमारा career pariwar ये यूट्यूब चैनल है, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए और career pariwar नाम का हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए। सीटेट की भी यहाँ पर तैयारी हो रही है दोस्तों, तो सीटेट की तैयारी के लिए भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर। तो आज यूनिट 5 लगभग कंप्लीट हो गया है, थोड़ा सा बचा है जो कल आपका पूरा कंप्लीट यहाँ से करा दिया जाएगा, है ना। तो यहाँ पर आपको पीडीएफ भी इसका शेयर कर दिया जाएगा ग्रुप में, जो लोग अ, हमारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं, है ना। नौ बजे से आपको डेली लाइव क्लास होता है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको 9 बजे डेली नोटिफिकेशन मिल सके और आप हमारे क्लास में जुड़ सके, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो आज हम इतना ही रहने देते हैं और फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए good night, good bye, take care.